असलाम बड़ेकुम विल्कम बैक टू दिन्य वीडियो आज मैं किना गई हूँ आप सब करें बहुत इमसदार वीडियो के साथ आज मैं बढ़ाने जा रहे हूँ नो वेक जॉप्टेट बिस्केट केक तो चली देखते कैसे बनती है वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो अगर आप बिस्केट पर ले ले तो यहाँ 25 तो 27 पीसिस है सारी चाथ एक कप मैंने मिल्क लिया है फोर टेबल स्पून बटर लिया है अन्साल्टेट त्री टेबल स्पून को कोपावडर वन हाफ कप शुगर और यहां मैंने एक बड़ा सब पावल लिया है जिसमें नॉर देखें कितनी एजिली और कितनी जल्दी से हमारे जो है बिस्केट वो जो है वो क्रेश हो जाते है इसी तरीके से मैंने कर लिया है और अब मैं एक सॉस पैन ले लूंकी अभी मैंने फ्लेम और नहीं किये फ्लेम ओफ करते हुए हम इसमें शुगर और पावडर कर देंगे अब याई फ्लेम कर लेंगे इस मीक्स करने के बाद इसे हैं मिल्क अ करने हो रुपनी इसाहं करते रहना है की ज Ofल करते हैं एक कटिनळस्ली ता कि कोई भी लंग्स ना बने लें जासे में कर रही चार्लिजर यह कर रही हो इसी तरीके से हमें करते रहना है साइडों से भी हमें हटाते रहना है यह देखे कितने ची तरीके से मिक्स हो रहा है थोड़ी देर में यह वो इसके लंग्स खत्म हो जाएंगे अब हम इसको दो मिन के लिए छोड़ देंगे इसी तरह और यहां देखें इसको पकते वे दो से तीन मेंट हो शुक है अब हम इसको अगेन अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे यह देखें इस तरह जैसे मैं कर रही हूं ताकि यह जो चॉकलेट हमारी है नीचे बैट कहीं थी वह अगेन इसमें मिक्स हो जाए यह देखें इस तरह इसे तरीके से मिक्स करते रहना है ताकि यह अच्छा से बख जाए बहुत यह ची से को खो और यहां देखें इसमें बबल्स बनना स्टार्ट होगे हैं पर मिसमें अपना बटर आइट करतेंगे यह अन्सॉल्डड बटर है अगेन मैं आपको बता रही हूं करेंगे वहना ज़सका टेज़त है वह खराब हो जाएगा अब इस तरीके से अम इसको पिखर लेंगे बटर कंप्लीट ही जब मेल्ड हो जाएगा कि तब हम इसको जो है वह वह बन कर देंगे आप इसकी कंसिस्टंसी अभी देख सकते हैं भी यह आरा नहीं हुआ है यह देखे इस तरीके से और यहां हमारा जो बटर है वह मेल्ड हो चुक है और वबल जाना स्टार्ट हो चुक है अब हम इस पैचला ले लेंगे जिसकी मदद से हम इसको जैन्वेली सिर्फ मिक्स कर लेंगे और इसको सिर्फ दो मिन तक और बखाएंगे ताकि यह अच्छी तरीके से एक टेक्स्च्चर फॉर्म में आ जाए और यहां देखें इस पैचला में कोट होना स्टार्ट हो गया तो यह रेडी है अब हम इसको तोई ठंडा होने देंगे और यह ठंडा हो चुका था आप हम इसको अपने बिस्केट्स में एड करेंगे सबसे पहले हम थोड़ा साइड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से कवर करेंगे फिर हम अगेन इसमें बैटर आइड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे ताकि सारे बिस्केट्स में बैटर अच्छी तरीके मिक्स हो जाए यह देखें इस तरह और अब हम इसमें अपना जो है वो पूरा बैटर एड़ कर देंगे यह देखें बिलकुल इसी तरही के से और अब इसको जो है वो बहुत यह तरही के से मिक्स कर लेंगे और तवरी तरह के लिए हम इसको साइट पर रख देंगी एस तरह के सामें मिक्स करना है इसको हम साइट पर अखेंगे हो हैं यहां मैंने केक टिन ले लिया है जिसको मैं और दो करना है अगर आप फोल्डेबल टिन लेना चाहें तो आप वह भी ले सकते हैं वरना आप नॉर्मली यह वाला टिन भी उसकर सकते हैं केक मोर्ड जिसे कहते हैं कि अब हम इसमें बड़ हर पूट करेंगे इस तरी के से वैंने बड़े साइज का पड़े पेपर लिया है ताके हमें जो एवो निकाल निकाल कर देंग्ए यह तरह और इसके ऊपर भी हम और ब्रीश कर लेंगे यह तके यह तरीके से शैट हो जाए और यहां देखें कितने ंची तरीके से सेट होगी है अब हम इसमें अपना बैटर को एड करेंगे ये देखें इस तरह पूरा बैटर अड़ करेंगे बिसक्यट्स बाला और अब हम प्सपैच्चिला से सेट कर लेंगे स्पेचल आया कोई भी स्पून से आप इसको सेट कर ले यह देखें इस तरह जैसे मैं कर रही हूँ कि देखें किती तरीके से यह वह सेट हो चुका है अब हम इसको 22-25 में के लिए फ्रीजर में रख देंगे साधी साथ हम इसकी एक चॉकलेट गनाज बना लेंगे स्मूथ सा तो इसके लिए मैंने 5 टेबल स्पून क्रीम लिए हैवी विपिंग क्रीम जिसको मैंने वन में के लिए माइक्रोवेव में गरम कर लिया था यानिके अच्छी तरीके से गरम कर दें के बाद हम इसमें अपनी थोड़ी सी चॉकलेट आइट करेंगे तकरीबन हाफ कब जितनी मेरे बाद क्रेश्च चॉक्रत थी साती साथ मैंने इसमें टू टेबल स्पून जितनी चॉको चिप भी एट की ताके इसका जो फ्लेवर है वो इन्हेंस हो जाए और अब मैं दो मिंट के लिए इसको चोड़ दूंगी और यहां देखें मैंने दो मिंट के लिए इसको चॉड़ दिया था मैं इसको बहुत इची तरीके से जो है वो मिक्स कर लूंगी ताके यह मैं तो जाए कंप्लीट ली और यहां देखें माई चॉक्रिट कंप्लीटली मेल्ट हो चुकी इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं और यहां 25 मेंट हो चुके मैंने इसको कोड हो जाए इस तरह जैसे मैं आपको बताया है स्टेप फॉलो करेंगे तो आपकी रसीपी ने रखिक कर लेंगे और यहां इसको टू से थ्री हार्ट के लिए फ्रीज कर लेंगे और यहां देखिए आफ्टर फाइफ तो सिक्स हार हमारा नो बेक चॉक्लेट बिस्केट केट कमकेट रडी हो चुका है देखा कि पीजियो किती मिज़दार तरीके से हमारा जोई केक है वो रडी हो गया ना किसी बेकिंग की जरुवत परी और ना किसी मशीन की जरुवत परी ऐसे ही हमारा केक रडी हो गया तो अमीद करते हूं कि आपको रचिपी अच्छी दोग्यों की रचिपीश लगे तो वीडियो का लाइक करना ना बोले शेयर करें कॉमेंट करें और आसी मिज़दार रचिपीश के लिए मेरे चैनल पर सब्सक्राइब कर लें मिलती हुन एक झाल